नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल मी Saheli पर। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही इजी तरीके से गाठिया sev namkeen बनाने का रेसिपी, जिसे हर कोई अपने घर में बना सकते हैं। बस घर में पड़े कुछ सामानों से, ना ही आपको मशीन की ज़रूरत है, ना ही किसी तरीके की सांचे की ज़रूरत है, ना ही आपको डब्बा चाहिए, ना ही आपको पन्नी चाहिए। बहुत ही नए तरीके से आज गाठिया sev namkeen आपको एकदम मसालेदार चटपटा बना के दिखाऊंगी। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक कप गेहूं का आटा। आज गेहूं के आटे की ही gathiya namkeen आपको बना के दिखाने वाली हूँ नया तरीका से। तो यहाँ पर एक चम्मच जीरा को डाल देना है पैन में, तड़का पैन में, और आधा चम्मच के जितना इसमें अजवाइन भी डालना है। देखिए, जिस चम्मच से, बड़े वाले चम्मच से एक चम्मच जीरा और उसी चम्मच से आधा चम्मच इसमें अजवाइन डाल के और अच्छे से इसे भूनना है जब तक कि इसमें से खुशबू ना आने लगे। ध्यान रखिएगा, मसाले को हमें जलाना नहीं है और बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है, बस हल्का सा ये चटकने लगेगा इतना ही इसे अच्छे से रोस्ट करना है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, यदि हमारी बनाया हुआ रेसिपी आपको अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, अभी देखिए ये जो तड़का पैन है अभी काफ़ी गर्म है, तो इसमें डाल देना है एक चम्मच के जितना कसूरी मेथी और इसे बस गरम पैन में थोड़ा सा डाल देने से क्या होगा, जो ये हल्का सा सॉफ्ट हो जाता है तो ये बहुत अच्छे से कुरकुरा हो जाएगा और इस तरीके से इसका स्वाद भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, हल्का सा जो गर्म हो जाता है तो। अब चलिए, मसाला हमारा ठंडा हो चुका है, जीरा और अजवाइन, तो उसे डाल लेना है इस खलबट्टे में और बहुत अच्छे से इसे क्रश करना है, थोड़ा सा दरदरा। आज का जो gathiya namkeen बना के दिखाऊंगी, एक बार आप इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा अपने घरों में। एक तो ये चटपटा बनेगा और एकदम आसान तरीके से भी बना के दिखाऊंगी और खाने में भी बहुत ये ज़्यादा टेस्टी होगा। आप इसे महीना भर भी चाहें तो स्टोर करके रख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर अच्छे से दरदरा सा कूट के मसाला तैयार कर ली हूँ, देख पा रहे हैं ना, बहुत ज़्यादा आपको बारीक नहीं करना है। अब इसी खलबट्टे में हमें डाल देना है ये वाला जो मेथी का, कसूरी मेथी को हल्का सा गर्म किया था, इसे भी डाल के और क्रश कर दीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा दोनों मसाला जो है बहुत अच्छे से खुशबूदार मसाला एकदम तैयार हो चुका है। अब वीडियो को पूरा देख के अच्छे से समझ लीजिए, आपको बार-बार मन करेगा इस टाइप का रेसिपी घर में बना के रखने का।
अब इसमें डालना एक छोटा चम्मच के जितना लाल मिर्ची का पाउडर। अब यहाँ पर आधा कप सूजी ली हूँ। अब क्या करना है, हमें सूजी को थोड़ा बारीक करना है। अब गेहूं के आटे का sev namkeen जब आप बनाते हैं तो उससे खस्ता करने के लिए आपको सूजी या चावल का आटा दोनों में से कोई एक चीज़ ज़रूर डालना होगा। तो देखिए सूजी को थोड़ा सा बारीक करके पीस के तैयार कर लिया है मैंने, आप देख पा रहे हैं। सूजी आपके पास यदि बारीक वाला हो तो भी आप इसे थोड़ा सा पीस लीजिएगा, इससे और भी ज़्यादा बारीक हो जाएगा और बिल्कुल चावल के आटा के जैसा ही हो जाएगा। अब यहाँ पर आप कोई भी बर्तन ले लें और इसमें पहले डालना है दो चम्मच के जितना तेल, रिफाइंड तेल का यहाँ पर इस्तेमाल करना है। और उसके बाद क्या करना है फ्रेंड्स कि इसमें डालना है हमें पानी। तो तीन से चार चम्मच आप इसमें पानी डाल दें, बहुत ज़्यादा आपको पानी अभी के समय में नहीं डालना है। तो जैसे दो चम्मच तेल है तो इसमें चार चम्मच के जितना पानी डालना है। और स्वाद के अनुसार यहाँ पर डालना है नमक। तो आप आटा कितना लिए हैं उसमें कितना नमक जाएगा उस अनुसार से आप नमक डालिएगा। और एक चुटकी इसमें डालना है मीठा सोडा यानी बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा डालिएगा ज़रूर, क्योंकि गेहूं के आटे का ये जब बनाते हैं हम लोग नमकीन या खस्ता या गाठिया, तो उसमें थोड़ा सा मीठा सोडा ऐड करने से क्या होता है कि हमारा जो गाठिया बनता है वो हल्का बनता है। नहीं तो गेहूं के आटे से बना हुआ गाठिया जो रहेगा जब आप खाएंगे ना तो वो कड़ा लगेगा, इसके लिए थोड़ा डाल दें। आपके पास पापड़ खार है तो आप छोटा चम्मच से एक चम्मच पापड़ खार भी इसमें डाल सकते हैं, नहीं है तो आप बेकिंग सोडा थोड़ा सा डाल लीजिए। अब जो मसाला तैयार करके रखा गया था उस मसाले को भी तेल और पानी के साथ डाल देना है। थोड़ा सा तेल पानी को मिक्स करके हल्का कर लीजिएगा। अब क्या करना है फ्रेंड्स कि इसमें हमें डालना है आटा। आटा को डालने के लिए पहले हमें छन्नी डालना होगा। इसमें आटा को डाल के और अच्छे से छान लेना है। तो यहाँ पर एक कप गेहूं का आटा है, आप ज़्यादा चाहेंगे तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। और अपने पसंद से आप इसमें चाहें तो थोड़ा सा बेसन भी डाल सकते हैं, लेकिन आज बस दो ही चीज़ से बना के दिखाऊंगी। तो सूजी भी पीसने के बाद इसी के साथ अच्छे से छान के ली हूँ, जिससे कि सूजी में कोई भी मोटा सा दाना होता है ना, पीसने के बाद कुछ गांठें सी पड़ जाती है तो वो निकल जाएगा। अब ये मसाला और तेल वाला जो है मिक्सचर, उसमें पहले आटा को बहुत अच्छे से हाथ से जैसे कि मोयन किया जाता है बिल्कुल वैसे ही हमें आटा को मोयन करना है, जिससे कि ये बहुत ज़्यादा खस्ता हो जाए और आपका जो गाठिया है हल्का बनेगा। फ्रेंड्स, आपको और भी नए तरीके से गाठिया बनाने का मन है बिना मशीन बिना सांचे का, तो मैं वीडियो का लिंक दे दूंगी, कमेंट बॉक्स में पिन कर दूँगी, है ना, तो आप वहाँ से देख पाइएगा। आपको जो भी रेसिपी पसंद आएगा तो आप उस टाइप से बना सकते हैं और अच्छा लगेगा हमारा बनाया हुआ रेसिपी आपको पसंद आ रहा है। फ्रेंड्स, पहली बार आए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आप लोग सपोर्ट करिएगा तभी तो वीडियो भी बनाने में बहुत मन लगेगा हमें। हमारे चैनल पर आपको ढेर सारा पापड़ का भी रेसिपी मिल जाएगा। आप नए हैं तो एक बार ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। अब इसके ऊपर हल्का सा तेल लगा के और हल्का सा इसे फिर से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद क्या करना है फ्रेंड्स कि इसे ढक के हमें पाँच मिनट तक छोड़ना है। देखिए, बहुत ज़्यादा इसे गीला नहीं रखना है क्योंकि गेहूं का आटे का है। आप बहुत ज़्यादा गीला करेंगे ना तो ये कुरकुरा नहीं बनेगा। ढक्कन लगा के पाँच मिनट छोड़ देती हूँ जिससे कि थोड़ा सूजी फूल जाए और आटे के साथ अच्छे से सेट हो जाए। अब देखिए फ्रेंड, जब तक हमारा आटा सेट हो रहा है तब तक आपको मशीन बना के दिखाती हूँ। साचा, इसे साचा बोला जाए। तो एक इस टाइप से आप पानी वाला जो खाली बोतल होता है वो ले लें और इसे कट कर दें। देखिए, जहाँ से गोल जैसा भाग होता है ना वहाँ से हमें अलग कर लेना है चाकू के सहायते से। और इसका जो कैप है इसमें छोटा सा एक होल कर देना है। कोई भी कील आप गरम कर लें चूल्हे पर और बहुत अच्छे से इसमें एक होल कर दे, देख पा रहे हैं। और ये बहुत ज़्यादा मोटा आपको नहीं करना है क्योंकि गेहूं के आटे से आप बनाते हैं तो होल जो है बहुत ज़्यादा मोटा करेंगे तो नमकीन भी थोड़ा मोटा मोटा ही बनेगा और वो अच्छा से पक नहीं पाएगा। और ये जो हमारा साचा है, साचा बिल्कुल तैयार है। एकदम नए तरीके से आज मैं आपको बना के दिखाऊंगी। अब आटा भी हमारा सेट हो चुका है, देख पा रहे हैं। थोड़ा सा इसे मल देना है इस तरीके से। सूजी जब तक फूलेगा नहीं तब तक आपका गाठिया जो है खस्ता नहीं बनेगा। तो फ्रेंड चलिए अब आपको झटपट से बना के दिखाती हूँ। तो थोड़ा थोड़ा सा आपको आटा लेना है और ये गेहूं का आटा है तो काफ़ी चिपचिपा सा लग रहा होगा। देखिए फ्रेंड्स, अब क्या करना है कि एक आपको बस दिखाने के लिए प्लेट में बना के दिखा रही हूँ। आप चाहें तो डायरेक्ट कढ़ाई में भी बना सकते हैं, लेकिन इस तरीके से बनाएंगे ना तो आपको सुविधा होगा। बस पीछे से अंगूठा से इसे प्रेस करना है और देखिए किस तरीके से आराम से ये आपका जो गाठिया है बिना मशीन बिना सांचे का बहुत ही आसानी से बन जाता है। देखिए फ्रेंड्स, है ना गजब का तरीका। अंगूठा से आप आटे को इस तरीके से प्रेस कीजिएगा और ये जो होल है, जो ढक्कन में आप होल किए हुए हैं, उससे एकदम पतला पतला सा गाठिया बनके और बहुत अच्छा हल्का हल्का इसके ऊपर डिज़ाइन भी बन जाएगा। जैसा गाठिया में डिज़ाइन होता है बिल्कुल वैसा ही डिज़ाइन। आपको यदि डिज़ाइन वाला गाठिया इस टाइप से बनाना है तो जब आप होल कर रहे हैं ना ढक्कन में, तो जैसे कि स्टार बनता है चार टुकड़ा में, उस तरीके से आप ढक्कन को कट कीजिएगा।
वो भी रेसिपी मैं कभी आपके साथ शेयर करूँगी फ्रेंड। देखिए इस तरीके से दबाना है, आपको दिखाने के लिए इधर लेके आया है मैंने, देखिए बहुत ही सुंदर से, और इस तरीके से दबाना है। और देखिए हमारा जो गाठिया है कुछ इस तरीके से बन के आया है। और आप चाहें तो देखिए हाथ से भी बस छोटा छोटा सा टुकड़ा आटा का लें और इस तरीके से करके और ढेर सारा गाठिया आप बना सकते हैं। तो आपको जो भी अच्छा लगे, जो तरीका अच्छा लगे, उस तरीके से आप गाठिया घर में बना सकते हैं। और खर्च भी ज़्यादा नहीं है, बस गेहूं का आटा, थोड़ा सूजी, देखिए है ना, बहुत अच्छा। तो चलिए अब गाठिए को फ्राई करके आपको दिखाती हूँ। इसे फ्राई करने के बाद ये कैसा लगता है तो आप पूरा वीडियो देखिए, आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। और इस तरीके से आप पहले बना कर रख लेते हैं तो झटपट से आप फ्राई कर सकेंगे। तो फ्राई करने के लिए यहाँ पर तेल को चढ़ाया है चूल्हे पर, और तेल हमारा मीडियम गर्म होना चाहिए फ्रेंड, बहुत ज़्यादा धुआं धुआं गर्म नहीं करना है और ना ही बहुत ज़्यादा ठंडा रखना है। अब इसमें देखिए उठा उठा के आप गाठिए को डालते चले जाइए। जिस बर्तन में आप गाठिया निकाल रहे हैं उसमें थोड़ा सा तेल लगा लीजिएगा, जिससे कि गाठिया जो है बर्तन के बर्तन में चिपके ना, और झटझट से जब आप इसे उठा के तेल में डालेंगे ना तो वो फटाफट से तेल में आराम से आ जाएगा। आपको गेहूं के आटे की sev namkeen की रेसिपी चाहिए फ्रेंड तो कमेंट कीजिएगा, मैं उसका भी वीडियो का लिंक आपको दे दूंगी। देखिए है ना, बहुत ही सुंदर बन के आया था, बहुत ही खाने में टेस्टी, गेहूं के आटे का मसालेदार है तो इसका टेस्ट भी एकदम अलग सा लगता है। और इसे जब फ्राई करते हैं थोड़ा सा कलर आने दीजिएगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में इस टाइप का कलर आएगा। उसके बाद इसे आप तेल से निकाल लीजिएगा। और फ्रेंड जब नमकीन gathiya namkeen जो है अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब आप इसे डब्बे में बंद करके दो महीना भी स्टोर करेंगे तो घर का बना हुआ है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। एक होता है ना पुराना नमकीन में कुछ स्मेल सा आ जाता है पुराना पुराना जैसा, तो वो सब बिल्कुल भी इसमें नहीं आता है। तो देखिए फ्रेंड्स बनके तैयार है हमारा gathiya sev namkeen, और काफ़ी खस्ता और मसालेदार है, इसमें मेथी का फ्लेवर है और सारे फ्लेवर है, तो बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए है ना खस्ता। तो फ्रेंड्स इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.